सोच विचार मीडिया सोच आपकी नजरे हमारी क्यों इतनी आत्महत्या की दर बढ़ी जा रही है तो इसको कम करने की क्या संदेश है कि आपके क्या आपकी इस आप से किया जा सकता है इसके वारे में जाने आपकी आपकी एक मिनिट में कोई उसका फैसला नहीं लेता है लगातार किसी काम को लेके उल्जा हुआ रहता है और इसके लिए सबसे अची बात है कि वो अपने परिवार वालों से या अपने जो दोस्त या जिनको वो अपना गुरू मानता है ऐसे वेक्ति से बात करें तो बहुत कुछ समस्या का हल निकल सकता है लेकिन वो अपने आप में ही यदी खोया रहे अपनी ही उल्जनों में यदी खोया रहे तो ऐसी इस्तिति उसको आत्महत्या क्योर लेके जाती है तो मेरा सुझाव यह है कि वो अपनी समस्या को का समाधान वो खुद नहीं कर पा रहा है तो लोगों से पूछे लोगों याने अपने घर परिवार जो उसके शुब चिन तक है उनसे पूछे और उनका समाधान ढूले बहुत खुबसूरत जीवन है जो एक बार मिला है और कुछे को बहुत ही खुबसूरत भाष negativity जीना चाहिए हर समस्या का समधान होता है ऐसी कोई समस्या नहीं यह है जिसका की हल ना हो तो वो समधान उसको नहीं मिल पा रहा है वो अपनों से पूछे हमारे counselor और उसका समाधान को वरभं कि असने क्यों सी वी Church दीधें पहले तो मैं ये बताना चाहऊँगी कि जिनको भी कोई भी मानसीक परिषानी है तो जैसा जैसे ब्षते ले क्शीन हैं तो जैसे एस जैसे ऽिन मीँआर होतीeth नाओ में कोई तकलीफ है कान में तकलीफ हो जाती हैं तकलीफ हो जाती है, पेट की समस्या होती है, लिवर्ड केड़ी होती हमी इस इप समस्या जो कि तेर है, उसी थरह से दिमाग में भी समस्या चथी है , पैली बात तो यए है कि किसी भी तरह का महनसिक जीधी समस्या है तो उसमें शर्माएना, जिजकेना, छुपाएना, आराम से आप हॉस्पिटल आए, हमने हर हॉस्पिटल में, हर P.S.C. में हमारे ट्रेंड डॉक्टर्स हैं, ट्रेंड वेक्टी हैं, उनसे आप संपर्ख करें और आपके मानसिक तकलीफ को देखते हुए, दवाईयां भी भर पूर उपलब्ध हैं, आप टेली कंसल्टैंसी भी कर सकते हैं, हमारे डॉक्टर्स सीधे निभान से जुड़के आपकी प्रॉब्लम को बता सकते हैं, और उस समस्या का बिना कहीं दूर जाए, आपको वहीं पर उसका समाधान मिल सकता है, तो अभी हम लोग ने एक एप भी बनाया है, कोविड की वज़े से हम पोड़ा सा इस कारिक्रम से दूर हट गए थे, लेकिन अब वो एप भी अभी शुरू हो जाएगा, और लोगों को मानसिक समस्या का समाधान बहुत ही आसानी से सभी स्वास्त के इंडरों में उनको मिल पाएगा. ऐसी खबरों के बने रही हमारे सां सोच विचार मेडिया में नमस्कार.